नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल AstroKarmic Coach में। मैं Renu Chaturvedi. आज हम आपको बताएंगे सरस्वती योग के बारे में। सरस्वती योग क्या होता है और ये किस तरह से लागू होता है, कुंडली पर किस तरह से प्रभावी होता है। सरस्वती योग जिसकी भी कुंडली में होता है वो बहुत प्रभावी होता है और उसका परिणाम ये होता है कि व्यक्ति अच्छा लेखक, कवि या फिर गणितज्ञ होता है और उसका अपने विषय में बहुत अच्छा कमांड होता है और वो बहुत ही अधिक फेमस होता है और उसे सब जानते हैं। सरस्वती योग बहुत ही अच्छे योग माना जाता है और ये कुंडलियों में कम देखा जाता है। ये वो योग नहीं है जो अधिकतर कुंडलियों में पाया जाए या अधिकतर कुंडलियों में मिल जाए, ये बहुत कम कुंडलियों में देखा जाता है। अब हम आपको बताते हैं सरस्वती योग कैसे सृजित होता है और ये कुंडली में किस तरह से देखें। तो आप अपनी कुंडली उठा के इसमें देख सकते हैं। मैं आपको एक उदाहरण के लिए कुंडली लाई हूँ। अच्छा, हम इस तरह से कुछ वीडियो हमने इस तरह से इसलिए बनाए हैं क्योंकि जब हम बताते हैं कि लग्नेश केंद्र में हो या फिर ये ऐसा हो तो लोग ये नहीं समझ पाते कि त्रिकोण क्या होते हैं, त्रिक भाव क्या होते हैं, केंद्र क्या है। तो इसलिए हमने कुछ कुंडलियों को प्रैक्टिकली इस तरह से रखा है जिससे कि आप ये समझ पाएँ कि इन भावों को जब हम कहते हैं तो उसका मतलब क्या होता है और हम उसे किस तरह से प्रोडक्ट करते हैं आपके सामने। तो आप इस कुंडली के माध्यम से काफ़ी अच्छी तरह समझ जाएंगे कि हम क्या कहते हैं। देखिए, ये कुंडली है। इस कुंडली में बुध गुरु, पहले हम आपको बताएं कि होता क्या है सरस्वती योग। सरस्वती योग केंद्र में, इन केंद्र में किसी भी या फिर इनमें से किसी भाव में, यानी इन कुंडली में बारहों में से किसी भाव में बुध, गुरु और शुक्र, बृहस्पति, बुध और शुक्र, ये तीनों जब किसी भी भाव में एक साथ बैठे हों तो इस योग का निर्माण होता है। अच्छा, अब दूसरी बात, अगर ये ग्रह दो तीनों एक साथ ना भी बैठे हों तब भी इस योग का निर्माण होता है। वो किस तरह होता है वो बता दें। यदि कुंडली में मान लीजिए कि बुध, जैसे बुध और गुरु यहाँ बैठे हैं, मान लीजिए कुंडली में बुध गुरु यहाँ बैठे हों, तो बुध गुरु अगर यहाँ बैठे हैं और शुक्र यहाँ हैं तो बुध और गुरु पूर्ण दृष्टि से शुक्र को देख रहे हैं, क्योंकि सप्तम दृष्टि से पूर्ण दृष्टि से देखेंगे। ऐसे में भी ये योग सृजित होता है। यानी कि जरूरी नहीं कि तीनों एक साथ एक भाव में बैठे हों, अगर दो उनमें से एक भाव में बैठे हैं और तीसरे से उनका दृष्टि संबंध हो रहा है तब भी ये योग सृजित होता है। या, या फिर तब भी ये योग सृजित होता है जब मान इनमें से किसी भाव में, मान लीजिए इस भाव में है, ठीक है, इस भाव में बुध और गुरु बैठे हैं, तो इस भाव में बैठे हैं तो यहाँ से एक दो तीन चार, मान लीजिए इसमें बुध गुरु है तो इस यहाँ पे अगर शुक्र हैं तब भी ये योग सृजित होगा। यानी एक चार सात दस, तो ये एक चार सात दस का मतलब ये नहीं कि यहीं बैठे हों, अगर इनमें से किसी भाव में बैठे होंगे तो वहां से चार सात और दस में ये योग निर्मित हो जाएगा। तो अब आप ये समझ गए सरस्वती योग किसे कहते हैं। सरस्वती योग कुंडली में इस तरह से अगर बुध गुरु शुक्र की युति या एक साथ बैठे हों या फिर दृष्टि संबंध बनाते हों तो सृजित होता है। अच्छा, ये बहुत फलदायी कब होता है?
ये बहुत फलदायी तब होता है जब शुक्र, बुध या गुरु स्वराशि में हो या उच्च की राशि में हो, तब ये बहुत अच्छा फलदायी होता है। अगर ये नीच के होते हैं, शत्रु राशि में होते हैं, तो ये उतना फलित नहीं होता है। कुंडली में सरस्वती योग तो होता है मगर वो उस तरह से फलदायी नहीं होता जिस तरह से फलदायी सरस्वती योग को माना जाता है। इसलिए इन बातों का विशेष ध्यान रखें कि कोई भी योग तभी फलदायी होता है जबकि वो उच्च राशि, स्वराशि या फिर अपने मित्र राशि में होता है, मूल त्रिकोण में होता है, तब भी फलदायी होता है। अच्छा, इसके अलावा जैसे मैंने पिछले वीडियो में भी कहा था, फिर कहती हूँ, इसमें इन बातों का ध्यान रखिए कि लग्नेश स्ट्रांग होना चाहिए, क्योंकि हमारे सारे गुण धरे रह जाएंगे अगर हमारा खुद का व्यक्तित्व ही स्ट्रांग नहीं होगा, हम खुद ही उस तरह पात्र नहीं होंगे उस योग को धारण करने के, तो फिर इस योग का होना ना होना बेकार हो जाएगा। इसलिए इस बात का भी विशेष ध्यान रखें। अच्छा, अब हमने बताया कि इस कुंडली में कैसे सृजित हो रहा है, बुध और गुरु ये दोनों इस भाव में बैठे हैं, स्वराशि में गुरु हैं और इनके द्वितीय भाव में शुक्र हैं। कुंडली में प्रथम, चतुर्थ, सप्तम, दसम के अलावा जब द्वितीय भाव में हो तब भी ये योग सृजित होता है, इसलिए इस कुंडली में यहाँ ये योग सृजित हुआ। अच्छा, इस कुंडली में हमने पिछले कुछ वीडियो में ये बताया कि योग क्या-क्या होते हैं, तो इस कुंडली में आपको हम ये भी बताते हैं कि और कौन-कौन से योग इसमें फलीभूत हो रहे हैं। देखिए, इसमें सस नामक योग भी फलीभूत हो रहा है। शनि तुला राशि में उच्च की राशि में और केंद्र में विद्यमान है। इसके अलावा लग्नेश मंगल उच्च के यहाँ पे दसम भाव में विद्यमान है। लग्नेश का दसम भाव में होना एक अच्छा योग होता है। कुछ में राहु, कुछ मतांतरों में राहु को वृष राशि में, कुछ में मिथुन राशि में उच्च का माना जाता है। इसी प्रकार से केतु को कुछ में वृश्चिक और कुछ मतांतरों में धनु राशि में उच्च का माना जाता है। राहु और केतु भी उच्च के माने जाएंगे अगर राहु को वृष राशि में उच्च का माना जाता है तो, जबकि मैं मानती हूँ क्योंकि मैंने इसका अच्छा परिणाम देखा है, लेकिन फिर भी अगर अपने अपने उसके मत हैं। इसके अलावा राहु, केतु, गुरु स्वराशि में, मंगल उच्च के, चंद्रमा मेष राशि में, मगर उनके जो लग्नेश हैं वो उच्च के हैं। तो इस तरह शनि उच्च के हैं। इस तरह से इस कुंडली में या तो अधिकतर ग्रह उच्च के हैं या स्वराशि के हैं। अच्छा, सूर्य और केतु ग्रहण योग भी बना रहे हैं। तो जब इसका सूर्य की महादशा में केतु की अंतर्दशा प्रत्यंतरदशा चलेगी तो मृत्यु तुल्य कष्ट भी देखने को मिलेगा, क्योंकि अष्टमेश जो हैं वो उच्च के हैं, तो इसका परिणाम तो भुगतना पड़ेगा। ये मारक भाव होता है। तो हमने आपको पूरा बताया कि इसमें किसको क्या कहते हैं। ये लग्न है, दसम भाव कार्य से संबंधित माना जाता है, ये पंचम, नवम ये भाग्य है, ये संतान भाव, बुद्धि, विद्या, धन वगैरह भी इससे देखा जाता है, ये विवाह का घर देखा जाता है। अन्य भी देखा जाता है, साझेदारी भाव भी इसी से देखा जाता है, प्रतिदिन की इनकम भी देखी जाती है, लेकिन मूल रूप से जो जनरली लोग सामान्य लोगों में जो ये प्रचलित है वो धारणा हमने आपको बता दी। तो आप सरस्वती योग और इसमें एक रोचक योग भी बन रहा है, लग्नेश उच्च के यहाँ पे हैं, मंगल केंद्र में है, तो रुचक नामक योग बनता है। रुचक योग की विशेषता ये होती है कि जिसके कुंडली में ये योग बनता है वो अपनी आयु से बहुत कम उम्र का दिखता है, अधेड़ होते हुए भी तरुण सा दिखता है और काफ़ी सुंदर होता है, आकर्षक होता है। शनि उच्च का है तो शनि वैसे सप्तम भाव में अरिष्टकारक होते हैं, मगर यहाँ शनि अच्छा परिणाम देंगे क्योंकि सप्तमेश दशम में एक अच्छा धन योग भी होता है। तो इस तरह इस कुंडली में इतने सारे योग विद्यमान हैं। अब आपको अगली वीडियो में हम और भी योग बताएंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने का फ़ायदा ये है कि आप हमसे जुड़े रहेंगे और जहाँ वो घंटी बनी होती है वहाँ ऑल का बटन अगर दबाएंगे, ऑल को सेलेक्ट करेंगे तो जितने भी वीडियो हम डालेंगे उन सबकी जानकारी आपको मिलती रहेगी। जो वीडियो आपको अच्छा लगे, आपके मतलब का हो, उसे आप ज़रूर देखें। इस तरह से आप हमसे जुड़े रहेंगे। नीचे कमेंट बॉक्स भी होता है, जब AstroKarmic Coach को आप सर्च करेंगे तो आपको दिखेगा वो कमेंट बॉक्स में, वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स होता है, उसमें आप अपने विचार, अपनी परेशानी या कुछ भी डालिए या मेल के थ्रू या कॉल करके हम उस पर जवाब ज़रूर देंगे और आपसे जितना संभव हो सके आपको समाधान करने की कोशिश करेंगे। तो आज हम यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्कार।